अब दोस्तों वेल्पॉन टो मैं चैनल कैसे हैं आप लोग उमीद है बहुत ही अच्छे होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं आटे का माल पुआ बहुत ही टेस्टी और बहुत ज्यादा यमी बनके त्यार होता है अब देख सकते हैं कितना बढ़ी हो मसिदार बनके त्यार अब देख सकते हैं कितना बढ़िया बनके त्यार हुआ है बिल्कुल फूले फूले से नर्म मुलाम हमारे बनके त्यार हुए है अब देखिए इसका अंदर कितना बढ़िया स्पंजी है तो देखिए बात की चलिए बिना देखिए में इसे बनाना सुरू करते है इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है दो कटोड़ी गेहु काटा इसे कटोड़ी से दो कटोड़ी मैंने गेहु काटा लिया है आधे कटोड़ी के लगवा मैं इसमें डालूंगी सूजी एक कटोड़ी के लगवाग जाएगा इसमें चीनी एक बड़े चमज मैंने घी लिया है घी को मेल्ट करते हैं अब इसमें डालेंगे हम इलाची इलाची प्रॉडर अच्छी तरीके से इसको पहले मिक्स कर लेके हैं यह बहुत जाना तेस्टी बनता है अब चाओ जिसमें छोटे टुकरे ड्राइफूट के में डाल सकते हो इसमें बनाओगी हमारे टेस्ट में अच्छा लगता है इसमें सिर्फ इलाची और सुग्देसी घी का टेस्ट आता है तो बहुत जाद अच्छा लगता है साड़े पुवा में रही पुवा जो है बहुत जाता टेस्टी लगता है घी को मैंने मेरिक कर लिया है कटोड़ी में लग भगी आधी कटोड़ी है मिक्स करेंगे अच्छी तरीकी से इस फोली आप इसे बना के जरू ट्रै करें बहुत ही टेस्टी और लाजवा स्वादिश्ट यह पुवा बन के त्यार होता है अच्छी तरीके से पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे गी हमारा अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है अब हमें लेना है हमका साथ गुनगुला दूद और दूद से हम इसको मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा राल के हम इसे बनाते जाला है गुल हमारा टेयार हो गया है अभी हमें इसके थिकनेस नहीं जांचनी है अभी एक से दो घंटे हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे चीनी हमारी अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगी सूजी हमारी फूल जाएगी आटा भी हमारा फूल जाएगा तब यह पूह तो कम से कम दो घंटे के लिए में इसे छोड़ना है अगर आपको सुभा बनाना है तो आप अर्ली मॉनिंग इसको घोल के छोड़ दे कम से कम दो घंटे का इसको रेस्ट जरूर चाहिए तो मैंने इसे घोल त्यार कर लिया है दो घंटे के लिए में इसे छोड़ देती हू ज़्सकु जाधा पतला नहीं करना है कि चीदनी हमारी मिल्ट होती है तो ये बाद में और ज्याधा पतला हो जाएगा तो अभी इसको ज्याधा पतला नहीं करें थोड़े सा ठीक रहने तेस्ट के लिए छोड़ देते हैं इसे मिला कर रखे हो में दो तिन घंटे हो चुके हैं अब यह मिश्या नहीं थीक है हलका समय से और डीला करना है आप देख सकते हैं यह थिक है जो भी इसकार इसकी चीनी थी पुरी तरी की से मेर्ट हो चुकी है हलका स्ट करेंगे इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है दोस्तो वीडियो बनाने मुझे बहुत मेहनत लगती है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज एक लाइक कर देना मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि यसे अच्छी वीडियो में आपके साथ और भी शेयर फिर सको अच्छी तरीक से मिक्स करेंगे बैटर हमारा मिक्स हो चुका है आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीकी की ठिकनेश चाहिए हमें चलिए हमार एड़े ग्यास ओन करते हैं डालते हैं आप चाहें तो इसको सुध्य सीगे में भी फ्राइब कर सकते हैं इससे इसका टेश्ट और भी जाता बढ़ियाब हो जाएगा बिल्कुल आपकी चोईस में है कि के देटेए इसको इसे पुरि तरीके से गर्म होने देते हैं कोकिंग ओयल हमारा पुरी तरीके से गर्म हो चुका है लेंगे है अपने बैंटर को इस तरीके से कल्छी से इसमें डाल देते हैं यह अपने आप उपर आएगा विसे अभी टच करने के जुरत नहीं है अब यह इसे पकने देंगे यह अपने आप पक के उपर आजाएगा फ्लेम को दिल पर रखें हलके से टच करेंगे अब देख सकते हैं यह उपर आने लगा है एक साथ हम आराम से दो दो पुए निकाल सकते हैं कराही बड़ी हूँ तो आप तीन चार तक भी एक साथ निकाल सकते हो क्योंकि इस पुए को हमें थोड़ा सा लो फ्लेम पर बनाना होता है तब ही यह बढ़िया बनता है तो इसे मीडियम से लो के बीच में रखके ही बनाना है हाई फ्लेम पर बिल्कुल ही नहीं बनाना है थोड़ा से टाइम टेकिंग है इसे बनाना में टाइम लगता है लेकि साथ आप दो तीन निकाल के बना सकते हो ढाल के पुरी तरीके से फूल रहा है वाव सुपर देखिए यह वाला भी हमारा उपड़ आ गया है इसे भी आराम से पलट लेते हैं धिमिया पैसे करेंगे मैं इसमें और डाल देती हूं कडाई मेरी छोटी है तुम्हें एक साथ तीन भी बना सकती हूं आप चाहों बड़ी कडाई रहेगी तो आप चार भी बना सकते हो एक सा जादा टेस्टी और यूनिक रेस्पी बहुत जादा मज़ेदार बनती है यह बना के जबूर ट्राइब करना कैसी लगी मुझे कॉमेंट पर बताना और अगर आपने अभी दिख मेरी वीडियो को लाइक ने किया चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज कर देना कि थोड़ा इसी ने गुल्डन ब्राउन होने तक हमें पकाना है थोड़ी देते हैं कि सबसे पहरे जो आमने पूर डाला था पूर्डन खड़का हो गया है इसे निकाल देते हैं अब देख सकते हैं कित्मा पढ़िया बनके त्यार हुआ है बिल्कुल फूरे फूरे इसके अंदर के फाग इतने ट्रेश्टी और मुलाएं यह अंदर से बनके त्यार होता है मैंने इसे निकाल देया और इसके जगह एक निया पूवा मैं यहां पर डाल देती हूं इसे बुए पूवा हमारे जल्दी से निकल जाएंगे इसी तरीके से हम सारी पूव को तल लेंगे तो देखिए माल पूवा बनके हमारे बिल्कुल रेडी है कितने बढ़िया बनकत त्यार हुए है बिल्कुल फुले नर्म मुलायम उपर से क्रंची है अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट नर्म मुलायम तो आप बना के जरूर ट्राइब करना और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इक लाइक कर देना मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि अच्छ अच्छी वीडियो मैं आपके साथ और भी स्यार कर सकूं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाबाई